नमस्कार, अंतर्राष्ट्रीय खबरों के हमारे इस बुलेटिन में आपका स्वागत है। मैं हूं चंद्रशेखर जोशी। इस बुलेटिन में हम आपको रूबरू करवाते हैं दुनिया भर की हलचल से। तो आइए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले आपको दिखाते हैं अंतर्राष्ट्रीय सुर्खियां। मिसाइल हमले में तेहरान में मारा गया हमास का राजनैतिक शाखा का प्रमुख इस्माइल हानिया। हमले की किसी ने नहीं ली जिम्मेदारी। ईरान और उसके समर्थित संगठनों ने इजराइल को बताया जिम्मेदार। अयातुल्ला अली खमनेई ने कहा, मौत का बदला लेना ईरान का कर्तव्य। इस्माइल हानिया के मारे जाने पर इजराइल की ओर से नहीं आई कोई आधिकारिक प्रतिक्रिया। कहा, हम हैं हाई अलर्ट पर। अमेरिकी विदेश मंत्री ने कहा, हानिया की मौत के मामले में नहीं है कोई जानकारी और नहीं हम इसमें हैं शामिल। हानिया की मौत के बाद पश्चिमी एशिया में तनाव और अनिश्चितता बढ़ने की आशंका। जर्मनी, रूस समेत दूसरे देशों ने सभी पक्षों से संयम बरतने की अपील की। ब्रिटेन के विदेश मंत्री और रक्षा मंत्री कतर के दौरे पर। यूरोपीय संघ ने वेनेजुएला के चुनावी विवाद में मतगणना पूरी कराने की मांग की। विदेश नीति के प्रमुख जोसेफ बोरेल ने कहा, बिना पुख्ता सबूत चुनाव नतीजों को दी जाएगी मान्यता। नतीजों के खिलाफ कई शहरों में विरोध प्रदर्शन जारी। ड्रोन हमले में बाल बाल बचे सूडान के सेना प्रमुख Burhan. कार्यक्रम के दौरान हुआ हमला जिसमें शामिल थे Burhan. पांच लोगों की मौत। Burhan ने अर्धसैनिक बल आरएसएफ के साथ किसी तरह के समझौते से किया इनकार। और आइए सबसे पहले बात करते हैं एशिया की। पश्चिम एशिया में इजराइल और हमास के बीच चल रहे संघर्ष के बीच एक बार फिर तनाव काफी बढ़ गया है। हमास के राजनैतिक शाखा के प्रमुख इस्माइल हानिये की ईरान की राजधानी तेहरान में हत्या कर दी गई है। हानिये कतर में रहता था, लेकिन ईरान के नए राष्ट्रपति मसूद पेजेश्कियन के पदभार ग्रहण समारोह में शिरकत करने के लिए ईरान आया हुआ था।
हमास के राजनीतिक शाखा के प्रमुख इस्माइल हानिया की ईरान की राजधानी तेहरान में हत्या कर दी गई है। हानिया की हत्या की खबर से पश्चिम एशिया में एक बार फिर तनाव काफी बढ़ गया है। बुधवार को हमास ने बयान जारी कर कहा कि तेहरान स्थित हानिया के घर पर हुए मिसाइल हमले में उसकी मौत हुई। इस हमले की अब तक किसी ने जिम्मेदारी नहीं ली है, लेकिन पिछले साल हुए इजराइल पर हमले के बाद उसने हमास के नेतृत्व को खत्म करने का संकल्प जताया था। इस बारे में अभी तक इजरायली सरकार की ओर से कोई आधिकारिक बयान जारी नहीं किया गया है। हानिया कतर में रहता था, लेकिन ईरान के नए राष्ट्रपति मसूद पेजेश्कियान के पद भार ग्रहण समारोह में शिरकत करने के लिए ईरान आया था। हानिया के साथ उसका एक सुरक्षा कर्मी भी मारा गया है। ईरान के सर्वोच्च नेता आयतुल्लाह अली खामनेई ने हानिया की हत्या की कड़ी निंदा की है और इसके लिए इजराइल को जिम्मेदार बताते हुए उसके खिलाफ जवाबी कार्रवाई की चेतावनी दी है।
در پی شهادت مجاهد بزرگ آقای اسماعیل هنیه رئیس دفتر سیاسی حماس حضرت آیت الله خامنه ای رهبر معظم انقلاب اسلامی در شهادت این
इस कार्रवाई के लिए ज़ायनिस्ट प्रशासन को सख्त सज़ा मिलेगी और ईरान की सरज़मीं पर उनकी हत्या के लिए जो भी जिम्मेदार हैं उससे बदला ज़रूर लिया जाएगा।
हमास का सबसे महत्वपूर्ण समर्थक ईरान ने तीन दिनों के शोक की घोषणा की है।
رهبر شجاع و مجاهد برجسته به امت اسلامی و جبهه.
क्षेत्र के हमास के दूसरे समर्थक समूहों ने हानिया की मौत पर कड़ी प्रतिक्रिया दी है। हमास ने कहा है कि हानिया की हत्या के दूरगामी परिणाम होंगे, जबकि हूती समूह ने कहा है कि इससे गाजा में युद्ध का परिदृश्य बदल जाएगा। वहीं हिजबुल्लाह ने कहा है कि गाजा में हमास इससे कमजोर नहीं पड़ने जा रहा है। ईरान की हमले की धमकी के बाद इजराइल ने कहा है कि वो किसी भी तरह की कार्रवाई से निपटने के लिए बेहद हाई अलर्ट पर है। वहीं जर्मनी और रूस ने पश्चिमी एशिया के सभी पक्षों से संयम बरतने की अपील की है।
Versichert vom Regierungs
कोई भी निर्णय स्थिति को आसान बना सकता है या इसे और भड़का सकता है। इसलिए मैं फिर से सभी पक्षों से, खासकर ईरान से अधिकतम संयम बरतने की अपील करती हूँ।
und die allergrößte Mehrheit der.
Исмаила Хании в результате ракетного удара по его резиденции в Тегеране.
हम सभी पक्षों से आग्रह करते हैं कि वे संयम बरतें और कोई ऐसा कदम न उठाएं जिससे क्षेत्र की सुरक्षा स्थिति में नाटकीय गिरावट आए और बड़े पैमाने पर सशस्त्र टकराव भड़क जाए।
Обращает на себя внимание тот факт, что эта атака была осуществлена в период пребывания лидера Хамас на территории Ирана.
نظیر مردم غزه به گونه مخصوص تجلیل کردند و اینطور گفتند که امروز بلند غزه است.
बासठ वर्षीय हानिया सात अक्टूबर के हमलों के बाद मारा जाने वाला हमास का सबसे वरिष्ठ नेता है। हानिया हमास के पॉलिटिकल ब्यूरो का प्रमुख था।
به برکت این مقاومت زمینه ترویج بیش از پیش اسلام فراهم آمده رئیس دفتر سیاسی حماس هم از آخرین برنامه و سیاسی در غزه
हमास ने 16 फरवरी 2006 में हानिया को फिलिस्तीनी प्राधिकरण का प्रधानमंत्री नामित किया था, लेकिन एक साल बाद ही राष्ट्रपति महमूद अब्बास ने उसे बर्खास्त कर दिया। हानिया को 6 मई 2017 को हमास के पॉलिटिकल ब्यूरो का प्रमुख चुना गया था।
در سیصدمین روز جنگ غزه به مرحله ای
अमेरिका के विदेश विभाग ने 2018 में हानिया को आतंकवादी घोषित किया था। गाजा में युद्ध विराम के लिए वार्ता के प्रयासों में हानिया की बड़ी भूमिका थी।
نیروهای مقاومت قهرمانی و پیروزی خود را کند.
अब कहा जा रहा है कि हानिया के मौत से युद्ध विराम के प्रयासों में देरी हो सकती है।
Throughout the region so much is tied to what's happening in Gaza.
हालांकि अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकेन ने युद्ध विराम तक पहुंचने के महत्व को किसी तरह कम नहीं किए जाने की बात कही है।
Now is, I think nothing takes away from the importance of, as I said a moment ago, getting to the ceasefire, which is manifestly in the interest of the hostages and bringing them home.
मैं ये अनुमान नहीं लगाने जा रहा हूँ कि किसी घटना का युद्ध विराम समझौते पर क्या प्रभाव पड़ सकता है और मैं जो जानता हूँ वो यह है कि हम हर दिन उस पर काम करना जारी रखेंगे।
कतर के प्रधानमंत्री शेख मोहम्मद बिन अब्दुल रहमान अल थानी ने अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन से फोन पर बात की और गाजा में युद्ध विराम की दिशा में काम जारी रखने पर चर्चा की।
What I, all I can tell.
हानिया की हत्या गाजा युद्ध विराम प्रस्ताव पर लड़खड़ाती बातचीत के बीच हुई है। मिस्र और कतर वार्ता में मध्यस्थता कर रहे हैं। दोनों ने कहा है कि हत्या से युद्ध विराम के प्रयास जटिल हो सकते हैं।
और इस सब के बीच अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन ने हमास के शीर्ष नेता इस्माइल हानिया के मारे जाने पर अपनी प्रतिक्रिया दी है। एंटनी ब्लिंकन ने कहा, जो कुछ भी हुआ ना ही हमारे पास उसकी जानकारी थी और ना ही हम उसमें शामिल थे। ब्लिंकन ने कहा, हम इस बारे में अटकलें लगा रहे हैं कि इस घटना का क्या प्रभाव हो सकता है। सिंगापुर में एक कार्यक्रम के दौरान उन्होंने कहा, युद्ध विराम के महत्व को कोई भी कम नहीं कर सकता है। ये स्पष्ट रूप से बंधकों के हित में है और उन्हें वापस घर लाना है। और वहीं फिलीपींस यात्रा के अंतिम दिन मीडिया से बात करते हुए अमेरिका के रक्षा मंत्री लॉयड ऑस्टिन ने कहा है कि मुझे नहीं लगता है कि मिडिल ईस्ट में कोई व्यापक जंग होगी। उन्होंने कहा है कि मेरा मानना है कि कूटनीति के लिए हमेशा जगह होती है। हानिया की मौत पर ऑस्टिन ने कोई टिप्पणी नहीं की है। उन्होंने कहा कि मेरे पास इस मामले पर बोलने के लिए कोई अधिक जानकारी नहीं है। ये पूछे जाने पर कि क्षेत्र में बढ़ते हुए तनाव को देखते हुए अमेरिका इजराइल का समर्थन कैसे करेगा, इस पर उन्होंने कहा कि हमारा उद्देश्य अभी भी तनाव को कम करना है और हालात को सामान्य करना है। वहीं इससे पहले इजरायली सेना ने मंगलवार को लेबनान की राजधानी बेरूत में आतंकी संगठन हिजबुल्लाह के कमांडर फऊद शुकर को मार गिराने का दावा किया था। इसी हफ्ते हिजबुल्लाह ने इजराइल पर कई रॉकेट हमले किए थे, जिसमें 12 बच्चों की मौत हो गई थी, जिसके बाद इजराइल ने इस घातक हमले के लिए हिजबुल्लाह के कमांडर फौद शुकुर को दोषी ठहराया था। शुकुर 2016 के बाद से मारे जाने वाला हिजबुल्लाह का सबसे सीनियर कमांडर है। इससे पहले सीरिया में संगठन के सैन्य कमांडर मुस्तफ़ा बदरुद्दीन की सीरिया की राजधानी दमिश्क में एक विस्फोट में मौत हो गई थी। इजरायली सेना ने कहा कि शुकुर इजराइल हमास जंग शुरू होने के बाद से ही इजराइल पर हिजबुल्लाह को हमले करने का आदेश दे रहा था और पिछले कई सालों से इजरायली नागरिकों की हत्या में शामिल था। अगली खबर की ओर चलते हैं। भारत की तीन दिवसीय यात्रा पर आए वियतनाम के प्रधानमंत्री फाम मिन चिन्ह ने केंद्रीय विदेश मंत्री एस जयशंकर से मुलाकात की। इस दौरान जयशंकर ने दोनों देशों के द्विपक्षीय संबंधों पर प्रतिबद्धता जाहिर करते हुए कहा कि ये समय द्विपक्षीय संबंधों की समीक्षा करने के साथ ही वैश्विक रणनीतिक चुनौतियों को समझने का भी अवसर है।
Your uh, visit gives us an opportunity to review our bilateral relations, but also uh, uh, to assess the uh, strategic trends uh, in our region. Uh, I know tomorrow the PrimeMinister looks forward very much to his discussions in regard to both subjects uh, with you. Uh, and uh, I would today, of course, uh, during the call, uh, seek Your Excellency's thoughts uh, on many of the contemporary issues, uh, understand your priorities for this visit. Uh, and again, I assure you that we have prepared very, very well for this visit. Uh, there will be, I think, 10 agreements, 3 announcements, uh, and we will be taking steps which will certainly uh, set the course uh, for the further development.
छियालीसवां विश्व धरोहर समिति सत्र नई दिल्ली में संपन्न हो गया है। सत्र में भाग लेने वाले दुनिया भर के प्रतिनिधि खुशी और अविस्मरणीय यादों के साथ भारत से रवाना हुए। दूरदर्शन ने विभिन्न प्रतिनिधियों और विभिन्न देशों के राजदूतों से बातचीत की।
Flying over, coming into India, we saw that no, the city is so green, and, uh, and the trees are quite big, showing that no, this uh, uh, effort of greening the city is a long-standing tradition for the Indian people, and the, the city is amazing. So Indian people, uh, Indian India hosting this this uh, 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 session leaves us with a lot of memories, you know, and I still look forward to coming back here, just on my own, to just come and enjoy this place.
Made everyone feel at home and welcome and comfortable working here. Uh, there was a very good environment uh, that made our, our work, I think, you know, very pleasant and very enjoyable. So I think that a lot has to be attributed to the great hosting and hospitality that was provided by India.
We experienced um, a range, a multiple range of um, um, heritage and um, well, the hospitality, the organization, everything was very, very um, touchy and very important for us. It's something that we will be, uh, it's something that we will carry with us forever.
और आइए अब आपको दिखाते हैं अमेरिकाना।
वेनेजुएला में विरोध प्रदर्शन हिंसक हो गया है। यहाँ वेनेजुएला में राष्ट्रपति निकोलस मादुरो की जीत के बाद विरोध प्रदर्शन शुरू हुए हैं। प्रदर्शनकारी चुनाव नतीजों में बड़े पैमाने पर धांधली का आरोप लगा रहे हैं। वहीं यहाँ के चुनाव नतीजों पर अमेरिका, ब्राजील, यूरोपीय संघ समेत कई देशों ने चिंता भी व्यक्त की है। इस सब के बीच देश में महंगाई अपने चरम पर पहुंच गई है। खाने पीने की चीजों की भी भारी किल्लत हो गई है।
दक्षिण अमेरिकी देश वेनेजुएला में राष्ट्रपति निकोलस मादुरो की जीत के बाद शुरू हुआ विरोध प्रदर्शन हिंसक होता जा रहा है। ये प्रदर्शनकारी चुनाव नतीजों में बड़े पैमाने पर धांधली का आरोप लगा रहे हैं। चुनाव परिणामों में पारदर्शिता की मांग को लेकर प्रदर्शनकारी वेनेजुएला के कई शहरों की सड़कों पर उतर आए। चुनाव परिणाम के मुताबिक राष्ट्रपति निकोलस मादुरो को इक्यावन दशमलव दो प्रतिशत तो वहीं विपक्षी नेता गोंजालेस को चौवालीस दशमलव दो फीसदी वोट मिले। प्रदर्शनकारियों ने पूर्व राष्ट्रपति ह्यूगो शावेज की प्रतिमा को भी तोड़ दिया। सुरक्षा बलों के साथ हिंसक झड़प में अब तक कई लोगों की मौत हो चुकी है।
शांति स्थापित होने तक सैन्य और पुलिस गश्त को जो आदेश दिया है उसका पालन होना चाहिए। साथ ही हर रोज लोगों को सड़क पर लामबंद करना होगा।
हमारे ऊपर हिंसा का आरोप लगाकर राष्ट्रपति चाहते हैं कि हम नतीजों को स्वीकार कर लें, लेकिन ऐसा नहीं होने वाला है।
वेनेजुएला के चुनाव नतीजों पर अमेरिका, ब्राजील, यूरोपीय संघ समेत कई देशों ने चिंता व्यक्त की है। यूरोपीय संघ की विदेश नीति के प्रमुख जोसेफ बोरेल ने कहा है कि ईयू सभी मतों की गिनती और उसके रिकॉर्ड उपलब्ध कराए बिना चुनाव परिणामों को मान्यता नहीं देगा।
Results for the
कोई ऐसा स्रोत प्रदान किया जाए जिससे परिणामों के सत्यापन पता चल सके।
I didn't finish 100%.
आंशिक नतीजों के आधार पर निकोलस मादुरो को चुनाव का विजेता घोषित किए जाने से सवाल खड़े होते हैं।
I only announced the results and without providing.
वेनेजुएला में वोटिंग के लिए इलेक्ट्रॉनिक मशीन का उपयोग किया जाता है। वोट देने के बाद उम्मीदवार के नाम की एक रसीद निकलती है जिसे बैलेट बॉक्स में डालना होता है। मतदान खत्म होने के बाद हर मशीन से किस प्रत्याशी को कितने वोट मिले इसकी एक टैली शीट भी प्रिंट होती है। वोटों की अंतिम टैली विपक्षी प्रतिनिधियों को सौंपी जाती है, लेकिन विपक्ष का आरोप है कि कई मतगणना केंद्रों पर उसके प्रतिनिधियों को घुसने नहीं दिया गया और वोटों की अंतिम टैली भी मुहैया नहीं कराई गई। बावजूद इसके विपक्ष का दावा है कि जो भी टैली उनके प्रतिनिधियों को दी गई है उसके आधार पर ही विपक्षी उम्मीदवार बड़ी जीत दर्ज करते नजर आए। सोमवार तक चुनाव आयोग ने तीस हजार मतदान केंद्रों के रिकॉर्ड को जारी नहीं किया है, जिससे तनाव काफी बढ़ गया। उत्तरी मैसेडोनिया से मशीनों के डाटा की हैकिंग में विपक्षी नेता कोरिना मचाडो की कथित संलिप्तता का भी आरोप लगा है। चुनाव में जीत के बाद मादुरो के समर्थक जश्न मनाने के लिए सड़कों पर उतर आए तो विपक्ष भी अपने समर्थकों के साथ मोर्चा संभाल लिया।
वेनेजुएला में सभी कार्यकारी शक्तियां सीधे निर्वाचित होने वाले राष्ट्रपति के पास होती हैं। वो राष्ट्रपति और सरकार दोनों का प्रमुख होता है। मादुरो की सोशलिस्ट पार्टी का तकरीबन सभी स्तरों पर नियंत्रण है। ह्यूगो शावेज ने एक दशक से ज्यादा समय तक वेनेजुएला को लीड किया था और निकोलस मादुरो को अपना उत्तराधिकारी बनाया। मादुरो को एक ऐसी सरकार विरासत में मिली जो अर्थव्यवस्था में विविधता बनाए बिना तेल उत्पादन पर निर्भर थी। भोजन, दवाई समेत दूसरी आवश्यक चीजों का आयात किया जाता था। 2014 में तेल की कीमतों में जब भारी गिरावट आई तो देश की अर्थव्यवस्था पूरी तरह चौपट हो गई। महंगाई अपने चरम पर पहुंच गई। खाने पीने की चीजों की भारी किल्लत हो गई। 2022 में संयुक्त राष्ट्र के एक आंकड़े के मुताबिक 2015 से 70 लाख से अधिक लोग देश छोड़कर भाग गए। हालिया चुनाव में जीत के बाद मादुरो अब 2025 से 2030 तक सत्ता में बने रहेंगे।
एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं यहाँ पर।
एमडीएच का किचन किंग किचन में हो तो हम सब कुछ बना सकते हैं। बैंगन का भरता, आलू गोभी, भिंडी मसाला और भी बहुत कुछ।
क्यों प्रधान जी, बड़े चमक रहे हो आजकल? ऐसा कौन सा खजाना हाथ में लगा है?
खजाना नहीं, मिशन मिल गया है हम सबकी जीत का। आईआईएल के ट्रैक्टर ब्रांड का मिशन, मिशन है तो जीत पक्की।
એ સંભાળ કર, હા, આ મારો પપ્પા ફોરેન થી લઈ આવ્યો છે. હા, એ એ એ આય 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 એ સત્યાનાશ, भाई नुकसान कैसा भरेगा तू?
स्टॉक मार्केट में भी रिस्क उतना ही लें जितने की कैपेसिटी और रिस्क की जानकारी हो। ऑप्शंस ट्रेडिंग बहुत सोच समझ कर करें।
अरे वाह दिकरा, एकदम बराबर। रिस्क समझ कर लेने का।
सोच कर, समझ कर, इन्वेस्ट कर। अगर छोले बने तो गोल्डी छोले मसाले।
गोल्डी छोले मसाले जहां जाएं रिश्ते बनाएं।
जहाँ जाए रिश्ते बनाए गोल्डी मसाले।
स्वागत है आपका ब्रेक के बाद और आइए अब आपको दिखाते हैं अफ्रीका नामा। सूडानी सेना के प्रमुख जनरल अब्दुल फतह बुरहान एक ड्रोन हमले में बाल बाल बच गए हैं। इस बात की पुष्टि सेना के एक प्रवक्ता ने की है। जिस समारोह में वो शिरकत कर रहे थे उस पर ड्रोन हमला हुआ और बुरहान बच गए। हालांकि पूर्वी सूडान के गेवेड शहर में हुए इस हमले में पांच लोगों की मौत हो गई है। सूडान एक साल से अधिक समय से गृह युद्ध से जूझ रहा है, जहां सेना और रैपिड सपोर्ट फोर्सेज यानी कि आरएसएफ नामक एक शक्तिशाली अर्धसैनिक समूह से सेना लड़ रही है। इस समूह की देखरेख कभी सूडानी सरकार करती थी, लेकिन Burhan और आरएसएफ नेता मोहम्मद हमदान दगालो के बीच मतभेद के कारण ये समूह अलग हो गया। हालांकि आरएसएफ ने किसी तरह के ड्रोन हमले से इनकार किया है। जनरल Burhan ने आरएसएफ के साथ किसी तरह के समझौते से इनकार कर दिया है। उन्होंने कहा कि वो ऐसे ड्रोन हमलों से नहीं डरते हैं। सूडानी दोनों पक्षों के संघर्ष के कारण सूडान में लाखों लोग विस्थापित हो चुके हैं, जबकि हजारों लोग मारे गए हैं। और चलिए अब आपको लिए चलते हैं यूरोप की ओर। ब्रिटेन में एक नृत्य कार्यक्रम में हुई चाकूबाजी की घटना के बाद साउथपोर्ट में प्रदर्शनकारियों ने धार्मिक स्थल पर हमला कर दिया। इस दौरान प्रदर्शनकारियों और पुलिस के बीच हिंसक झड़प हो गई। झड़प में कई पुलिसकर्मी घायल हो गए हैं। दरअसल बीते सोमवार को एक नृत्य कार्यक्रम के दौरान चाकूबाजी की घटना हुई थी। इस घटना में सत्रह वर्षीय हमलावर ने तीन बच्चियों को मौत के घाट उतार दिया था।
ब्रिटेन के साउथपोर्ट में मंगलवार को हिंसा भड़क उठी जब कुछ प्रदर्शनकारियों ने एक धार्मिक स्थल पर हमला बोल दिया। प्रदर्शनकारियों को रोकने पहुंची पुलिस से झड़प हो गई। प्रदर्शनकारियों ने पुलिस की कई वैन में आग लगा दी। इस हिंसक झड़प में कई पुलिस अधिकारियों के घायल होने की खबर है। दरअसल बीते सोमवार को टेलर स्विफ्ट की थीम पर आधारित एक नृत्य कार्यक्रम के दौरान चाकूबाजी की घटना हुई थी। इस घटना में सत्रह वर्षीय हमलावर ने तीन बच्चियों को मौत के घाट उतार दिया। हालांकि पुलिस ने पहले ही साफ कर दिया था कि चाकूबाजी की घटना आतंकवाद से जुड़ी नहीं है, लेकिन सोशल मीडिया पर अफवाह फैल गई कि संदिग्ध हमलावर एक मुस्लिम है, जिसके बाद प्रदर्शनकारियों और पुलिस के बीच झड़प हुई। पुलिस ने प्रदर्शन के लिए जिम्मेदार इंग्लिश डिफेंस लीग को बताया है। इंग्लिश डिफेंस लीग एक दक्षिणपंथी समूह है जिसके निशाने पर अक्सर अवैध रूप से प्रवासी और मुस्लिम समाज के लोग होते हैं। रात भर हुई हिंसक झड़पों के क्षेत्र में बहाल हुई शांति के बाद स्थानीय लोगों ने अगली सुबह सड़कों से मलबा हटाने का काम किया। हालांकि हिंसक झड़पों के बाद साउथपोर्ट के निवासी असुरक्षित महसूस कर रहे हैं। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कीर स्टार्मर ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर पुलिस और प्रदर्शनकारी के बीच हुई झड़प को लेकर कहा कि साउथपोर्ट के लोग कल उनके साथ हुई भयावह घटना से स्तब्ध हैं। वे हमारे सहयोग और सम्मान के हकदार हैं। जिन लोगों ने हिंसा और गुंडागर्दी के साथ पीड़ितों के लिए प्रार्थना सभा को हाईजैक कर लिया है, उन्होंने दुख में डूबे समुदाय का अपमान किया है। उन्हें कानून की ताकत का पूरी तरह से एहसास होगा। साथ ही उन्होंने चाकूबाजी की घटना के बाद आपातकालीन सेवाओं की प्रतिक्रिया का आभार जताया है।
पूरे देश की ओर से मैं आपातकालीन सेवाओं को धन्यवाद देता हूं। मैं चाकूबाजी की लगातार बढ़ रही घटनाओं को लेकर चिंतित हूं। मेरी सरकार इसे काबू करने के लिए कदम उठाएगी।
चाकूबाजी की घटना के बाद संदिग्ध हमलावर को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है। पुलिस के मुताबिक हमलावर ब्रिटेन का ही नागरिक है। घटना पर शोक व्यक्त करते हुए अमेरिकी गायिका टेलर स्विफ्ट ने कहा कि वो पूरी तरह से सदमे में हैं। हमले में मारे जाने वाले पीड़ित की पहचान छह साल की बेबे किंग, सात साल की एलसी डॉट स्टैनकॉम्प और नौ वर्ष की एलिस डिसिल्वा अगुआयार के रूप में हुई है। हमले में आठ अन्य बच्चे घायल हुए हैं, जिनमें से पांच गंभीर हालत में अस्पताल में भर्ती हैं। बच्चों को बचाने के प्रयास में दो वयस्कों के भी घायल होने की खबर है।
यहाँ पर एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं।
दादी के हाथों का जादू और खुशबू से महकता घर, एमडीएच गरम मसाला, असली मसालों से भरा हूं मैं।
क्योंकि हर रिश्ता है स्वाद से जुड़ा।
बात जब पीढ़ियों के लिए बनने वाले घर की हो तो जिम्मेदारी बड़ी हो जाती है। गैलेंट समझता है ये जिम्मेदारी। अब डबल एम रिब्स के साथ गैलेंट एडवांस टीएमटी रीबार, निर्माण का रियल हीरो।
माही भाई, मैंने भी इस बार एसआईपी करके म्यूचुअल फंड में पैसे डाले, तो मुझे ये जानना था कि केवाईसी का चक्कर क्या है?
म्यूचुअल फंड सही है डॉट कॉम या अपने म्यूचुअल फंड की वेबसाइट पे जाओ, पैन नंबर डालो और सिर्फ इतना देखो कि तुम्हारा केवाईसी स्टेटस रजिस्टर्ड है या वैलिडेटेड।
रजिस्टर्ड हो तो?
आधार और पैन कार्ड के साथ अपना केवाईसी वैलिडेट करो, जरूरी है और ज्यादा वक्त भी नहीं लगता।
और वैलिडेटेड हो तो?
तो सही है।
सही है।
म्यूचुअल फंड निवेश बाजार जोखिमों के अधीन है। योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें।
स्वागत है आपका ब्रेक के बाद और आइए अब आपको दिखाते हैं दुनिया का दिल। जहां दुनिया के कई हिस्सों में बाढ़, बारिश और तूफानों का कहर देखा जा रहा है, वहीं इटली के सिसिली में सूखे ने अपने पैर पसार रखे हैं। सिसिली में एक साल से अधिक समय से बारिश नहीं हुई है। सिसिली की एकमात्र प्राकृतिक झील पेरगुसा सूखने के कगार पर है। जानवर पानी के लिए मोहताज हैं। वहीं देसी बकरी की नस्ल गिरजेंटाना भी विलुप्ति के कगार पर आ गई है। तो आप इस रिपोर्ट को देखिए और हमें और हमारी पूरी टीम को इजाज़त दीजिए। नमस्कार।
इटली का द्वीप सिसिली इन दिनों सूखे की मार झेल रहा है। बेहद सुंदर तट, पहाड़, सक्रिय ज्वालामुखी और बखूबी संरक्षित किए गए पुरातकालीन स्थलों के लिए मशहूर सिसिली में आजकल मंजर बदला हुआ है। सूखी झीलें, गर्मी से झुलसे हुए खेत, पानी के लिए मोहताज सिसिली निवासी और जानवर।
सूरज इस कदर सिसिली वासियों पर कहर बरपा रहा है कि पशुपालक अपने मवेशियों को पानी की कमी के चलते मजबूरन संहार के लिए बूचड़खानों में भेज रहे हैं। मवेशियों के चरने लायक भूमि मिलना अब किसी सपने से कम नहीं है। पशुपालकों को डर है कि देशी नस्ल वाली बकरी गिरजेंटाना जल्द ही विलुप्त हो जाएगी। सिसिली के सैन कैटाल्डो की सूखी पहाड़ियों पर बकरी पालन का काम करने वाले लूका कैमराटा बताते हैं कि उन्होंने बहुत कोशिश करके इस प्रजाति को बचाने का प्रयास किया, लेकिन अब लगता है कि सब खत्म होने की कगार पर है।
इस साल जमीन पर कुछ नहीं उगा है। पशुओं के लिए अब कोई बाजार नहीं बचा है। इन पशुओं का बूचड़खाने में जाना तय है। इस फैसले से पशुओं की प्रजाति को काफी नुकसान होगा। अगर आसमान से गिरने वाली एक एक बूंद को इकट्ठा नहीं किया गया तो सिसिली एक रेगिस्तान में तब्दील हो जाएगा।
सिसिली में एक साल से ज्यादा समय से बारिश नहीं हुई है। अन्य भूमध्य सागरीय इलाकों की तरह सिसिली के लोगों को लंबे समय तक बिना बारिश के जीवन जीने की आदत है, लेकिन जलवायु परिवर्तन के चलते सूखे की अवधि बढ़ गई है। सिसिली के मध्य क्षेत्रों जैसे कि कैल्टानिसेटा प्रांत के सैन कैटाल्डो में पानी की कमी बहुत ज्यादा है। हालात ऐसे हैं कि यहाँ पानी की कीमतें दोगुनी हो गई हैं। यहाँ के जलाशय या तो सूख गए हैं या फिर पानी का स्तर बेहद कम हो गया है। कैराबिनियरी।